हालांकि राजनीति में जादूगर के नाम से फेमस अशोक गहलोत का कमाल इस बार 2023 में बिखरेगा या फिर नहीं। जी हां दोस्तों, वीडियो के आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक सवाल है, क्या राजस्थान में दो दशकों बाद रिवाज बदलने में कामयाब रहेगी कांग्रेस पार्टी या फिर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी? दस दिन में कर्ज माफ करने वाली कांग्रेस इस बार सत्ता में वापसी करेगी या फिर नहीं, हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। जी हां दोस्तों, बात कर लेते हैं राजस्थान राज्य की सभी 200 विधानसभा सीटों और सभी क्षेत्रों के Opinion Poll के बारे में। क्या कहती है राजस्थान की जनता? राजस्थान की 200 विधानसभा सीट में से किसे कितनी सीट मिलेगी तो देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पर। जी हां दोस्तों, राजस्थान का करौली जिले की चार विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। तो यहां पर भारतीय जनता पार्टी यानी कि BJP को तीन विधानसभा सीट के साथ बढ़त मिल रही है। वहीं कांग्रेस पार्टी भी यहां पर एक सीट पर अपनी खाते में ला पा रही है। आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल को यहां पर जीरो सीट पर सिमट कर रहना पड़ेगा, तो अन्य पार्टी को यहां पर जीरो जीरो सीट का सामना करना पड़ सकता है। झुंझुन की, जी हां दोस्तों, उपराष्ट्रपति यहां से आते हैं झुंझुन से और यहां पर सात विधानसभा सीट आती है। सात विधानसभा सीट में से किसे कितनी सीट मिलेगी तो देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पर। BJP को सात में से छह विधानसभा सीट पर अपनी जीत पक्की करते हुए नजर आ रही है, तो वहीं कांग्रेस पार्टी भी यहाँ पर एक सीट पर अपनी बढ़त बना सकती है। बाकी आरएलपी को यहाँ पर जीरो सीट पर सिमट के रहना पड़ेगा, अन्य पार्टी भी यहाँ पर जीरो सीट पर सिमट कर रह सकती है। जोधपुर की, जी हां दोस्तों, जोधपुर में सात विधानसभा सीट आती है। सात विधानसभा सीट में से चार विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर मोहर लगा सकती है, तो वहीं कांग्रेस पार्टी यहाँ पर दो विधानसभा सीट के साथ सेकंड लार्जेस्ट पार्टी बन रही है। आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल को यहाँ पर एक विधानसभा सीट पर जीत हासिल हो सकती है। दोस्तों अब तक राजस्थान की दो सौ में से अठारह विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी यानी कि BJP को तेरह विधानसभा सीट के साथ सबसे बड़ी पार्टी बन रही है। कांग्रेस पार्टी यहाँ पर चार सीटों पर अपनी पकड़ मजबूत कर रही है, तो वहीं आरएलपी यहाँ पर एक सीट पर अपनी छाप छोड़ती हुई नजर आ रही है। अन्य पार्टी यहाँ पर जीरो सीट पर सिमट सकती है। राजस्थान की जनता की पहली पसंद वाली पार्टी कौन सी है तो आपकी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी सैतालीस फीसदी, वहीं कांग्रेस पार्टी यहाँ पर बत्तीस फीसदी, आरएलपी नेता हनुमान बेनीवाल की पार्टी को यहाँ पर पंद्रह फीसदी लोग पसंद कर रहे हैं। आम आदमी पार्टी के संयोजन अरविंद केजरीवाल को यहाँ पर पांच फीसदी और अन्य को यानी कि अन्य को यहाँ पर एक फीसदी लोग पसंद कर रहे हैं। यानी कि पार्टी के लिहाज से देखा जाए तो सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली पार्टी भारतीय जनता पार्टी सैतालीस फीसदी, तो सेकंड नंबर पर बत्तीस फीसदी लोग कांग्रेस को पसंद कर रहे हैं। चलिए दोस्तों यहाँ बात कर लेते हैं केकड़ी की। जी हाँ दोस्तों, केकड़ी में एक विधानसभा सीट आती है। एक ही विधानसभा सीट यहाँ पर BJP खाते में जा सकती है। कांग्रेस पार्टी के यहाँ पर जीरो सीट, आरएलपी खाते में जीरो और अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर जीरो जीरो सीट जाने की संभावनाएं बनी हुई है।
ब्यावर की चार विधानसभा सीट है, चार में से दो पर बीजेपी, दो पर ही कांग्रेस पार्टी। बालोतरा की तीन विधानसभा सीट आती है, तीन में से एक पर बीजेपी, बाकी दो सीटों पर कांग्रेस पार्टी पर कब्जा जमाती हुई नजर आ रही है। राजस्थान की 200 में से 26 विधानसभा सीट का अब तक Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। इस Opinion Poll के लिहाज से देखा जाए तो यहाँ पर बीजेपी खाते में सत्रह, वहीं कांग्रेस पार्टी खाते में आठ सीटों पर अपनी जीत पक्की कर सकते हैं। आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल एक सीट पर अन्य पार्टी खाते में एक भी सीट जाने की संभावनाएं बनी नहीं हुई है। जनता को सबसे ज्यादा पसंद आने वाले नेता कौन है तो आपकी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इक्यावन फीसदी लोग नरेंद्र मोदी को सबसे ज्यादा पसंद करते हैं, बारह फीसदी लोग सीएम अशोक गहलोत को और चौदह फीसदी लोग सचिन पायलट को, आठ फीसदी लोग हनुमान बेनीवाल को, ग्यारह फीसदी लोग वसुंधरा राजे सिंधिया को, एक फीसदी लोग सीपी जोशी को और आम आदमी पार्टी के संयोजन अरविंद केजरीवाल को दो फीसदी लोग, अन्य कोई को यहाँ पर एक फीसदी लोग पसंद करते हैं। भीलवाड़ा जिले की चार विधानसभा सीट आती है, चार विधानसभा सीट में से यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी को चार सीटें मिल सकती है। कांग्रेस पार्टी के यहाँ पर खाता खुलता हुआ नहीं, नहीं नजर आ रहा है। अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर जीरो और आरएलपी खाते में यहाँ पर जीरो जीरो सीट है। बाकी बात कर लेते हैं बूंदी की तीन विधानसभा सीट है, तीन में से दो पर बीजेपी, एक पर कांग्रेस पार्टी। आरएलपी खाते में जीरो और अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर जीरो जीरो सीट जाने की संभावनाएं बनी हुई है। बीकानेर की सात विधानसभा सीट है, सात में से पांच पर यहाँ पर बीजेपी जीत हासिल कर सकती है, कांग्रेस पार्टी को एक सीट, आरएलपी खाते में एक सीट जा सकती है। बाकी राजस्थान की दो सौ में से चालीस विधानसभा सीट का अब तक Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। इस Opinion Poll के लिहाज से देखा जाए तो यहाँ पर बीजेपी खाते में अट्ठाईस विधानसभा सीट जा सकती है, वहीं कांग्रेस पार्टी के हाथ लग सकती है दस विधानसभा सीट, आरएलपी खाते में यहाँ पर दो विधानसभा सीट अपने खाते में कर सकते हैं। अन्य पार्टी के यहाँ पर सुपड़ा साफ हो सकता है। चलिए दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं, क्या राजस्थान में बीजेपी की सरकार बनेगी? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, हाँ बयालीस फीसदी लोग चाह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, तो वहीं नहीं तीस फीसदी लोग चाह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं बने और कह नहीं सकते वो है अट्ठाईस फीसदी। बात कर लेते हैं राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले की पांच विधानसभा सीट है, पांचों ही विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी अपना कब्जा जमा सकती है। कांग्रेस पार्टी के यहाँ पर जीरो सीट, आरएलपी खाते में यहाँ पर जीरो सीट, अन्य पार्टी के यहाँ पर जीरो जीरो सीट जाने की संभावनाएं बनी हुई है। सांचौर की तीन विधानसभा सीट है, तीन में से दो पर बीजेपी, एक पर कांग्रेस पार्टी, आरएलपी खाते में जीरो और अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर जीरो जीरो सीट जाने की संभावनाएं बनी हुई है। चूरू जिले की छह विधानसभा सीट है, छह में से चार पर भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी, एक विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी, आरएलपी खाते में एक सीट जा सकती है। राजस्थान की दो सौ विधानसभा सीट में से चौपन विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं, तो यहाँ पर बीजेपी खाते में उनचालीस सीटें, कांग्रेस पार्टी यहाँ पर बारह विधानसभा सीट पर जीत हासिल हो सकती है, आरएलपी खाते में यहाँ पर तीन विधानसभा सीट और अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर जीरो जीरो सीट जा सकती है। क्या राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनेगी? जी हाँ दोस्तों, तीस बीस लोग कहते हैं हाँ।
और इकतालीस फीसदी लोग कहते हैं नहीं और कह नहीं सकते उनतीस फीसदी लोग। राजस्थान में यहाँ पर कांग्रेस पार्टी की सत्ता वापसी नहीं होती हुई नजर आ रही है। अलवर की 11 विधानसभा सीट है, 11 में से 7 विधानसभा सीट पर BJP Congress पार्टी खाते में यहाँ पर 4 सीटें, आरएलपी खाते में 0 और अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर 0 0 सीट जा सकती है। अजमेर की अजमेर की 3 विधानसभा सीट आती है, 3 में से सभी तीनों विधानसभा सीट के साथ भारतीय जनता पार्टी, वहीं कांग्रेस पार्टी खाते में 0, आरएलपी खाते में 0, बाकी अन्य पार्टी को यहाँ पर 0 सीट मिल सकती है। कुचामन डीडवाना की कुचामन डीडवाना में 5 विधानसभा सीट है, 5 में से 2 सीट पर BJP Congress पार्टी को 3 सीट मिल सकती है। बाकी बात कर लेते हैं राजस्थान की 200 में से 76 विधानसभा यानी कि 76 विधानसभा सीट का अब तक Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर BJP खाते में 52 सीटें, कांग्रेस पार्टी खाते में 21, आरएलपी खाते में 3, अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर 0 0 सीट जा सकती है। क्या राजस्थान में तीसरा मोर्चे की सरकार बनेगी? तो यहाँ पर लोगों का रिएक्शन आया है, 15 फीसदी लोग कहते हैं हाँ, 50 फीसदी लोग कह रहे हैं कि नहीं बनेगी और नहीं कह सकते हैं, 35 फीसदी लोग कह नहीं सकते इसके बारे में आ रहे हैं। तो यहाँ पर अलग अलग अपनी प्रोडक्शन दिखा रहे हैं आपको आपकी स्क्रीन पर। चलिए दोस्तों और बात कर लेते हैं बांसवाड़ा की 5 विधानसभा सीट है, 5 में से 3 पर BJP, 2 पर कांग्रेस पार्टी, बाकी अन्य पार्टियों को यहाँ पर 0 0 सीट का सामना करना पड़ेगा। 12 की 4 विधानसभा सीट है, 4 में से 3 पर BJP, बाकी 1 सीट पर कांग्रेस पार्टी। बाड़मेर की 4 विधानसभा सीट है, 4 में से यहाँ पर BJP खाते में सभी चारों विधानसभा सीट अपने खाते में कर सकते हैं। आरएलपी खाते में 0, कांग्रेस पार्टी को 0 और अन्य पार्टी को भी 0 सीट का सामना करना पड़ेगा। बाकी बात कर लेते हैं राजस्थान की 89 सीटें की जनता की राय आपकी समक्ष रख रहे हैं। तो यहाँ पर हम BJP खाते में 62 यानी कि 62 सीटें, कांग्रेस पार्टी खाते में 24 सीटें, आरएलपी खाते में 3, अन्य पार्टी को यहाँ पर 0 0 सीट का सामना करना पड़ेगा। भरतपुर की 7 विधानसभा सीट है, 7 में से BJP खाते में 4, कांग्रेस पार्टी के ऊपर 3 सीटें मिल सकती हैं। जालोर की 2 विधानसभा सीट है, 2 में से 2 विधानसभा सीट पर BJP. जैसलमेर यानी कि मरुधरा की 2 विधानसभा सीट है, 2 में से 2 सीटों पर BJP, 1 सीट पर कांग्रेस पार्टी, आरएलपी खाते में 0 और अन्य पार्टी के पर 0 0 सीट। राजस्थान की 200 में से आधी सीटों यानी कि 100 सीटों का Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। उनसत्तर सीटों के साथ भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस पार्टी यहाँ पर 28 विधानसभा सीट के साथ, आरएलपी खाते में 3 विधानसभा सीट और अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर 0 0 सीट जाने की संभावनाएं बनी हुई है। कठपुतली बरोड़ की 4 विधानसभा सीट आती है, 4 विधानसभा सीट में से यहाँ पर BJP खाते में 2 सीट है, कांग्रेस पार्टी को भी यहाँ पर 2 सीट मिल सकती है, आरएलपी खाते में 0 और अन्य पार्टी को यहाँ पर 0 0 सीट। शाहपुरा डिस्ट्रिक्ट की 3 विधानसभा सीट है, 3 में से 1 पर BJP, 2 पर कांग्रेस पार्टी पर कब्जा जमा सकती है। झालावाड़ की 4 विधानसभा सीट है, चार में से दो पर बीजेपी, दो पर ही कांग्रेस पार्टी। राजस्थान की 200 में से 115 विधानसभा सीट का अब तक Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर छिहत्तर सीटों के साथ भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस पार्टी खाते में छत्तीस विधानसभा सीट, आरएलपी खाते में यहाँ पर तीन विधानसभा सीट और अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर जीरो जीरो सीट का सामना करना पड़ेगा। फलोदी, जी हाँ दोस्तों, सट्टा बाजार से फेमस फलोदी जिले की तीन विधानसभा सीट आती है। तीन विधानसभा सीट में से बीजेपी खाते में दो सीट जा सकती है। कांग्रेस पार्टी यहाँ पर एक विधानसभा सीट मिलने की संभावनाएं दिखाई जा रही है। आरएलपी खाते में जीरो और अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर जीरो जीरो सीट। अनूपगढ़ की चार विधानसभा सीट आती है, चार में से यहाँ पर बीजेपी खाते में दो सीट, कांग्रेस पार्टी के यहाँ पर दो सीट मिल सकती है। कोटा जिले की छह विधानसभा सीट है, छह में से पांच पर बीजेपी, एक पर कांग्रेस पार्टी, आरएलपी खाते में जीरो और अन्य पार्टी खाते में पर जीरो जीरो सीट का सामना करना पड़ेगा। राजस्थान की 200 में से 128 विधानसभा सीट का अब तक Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर बीजेपी खाते में पिचासी विधानसभा सीट, कांग्रेस पार्टी खाते में यहाँ पर चालीस विधानसभा सीटें, आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल को यहाँ पर तीन विधानसभा सीट पर संतुष्ट होना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, यहाँ पर बात कर लेते हैं प्रतापगढ़ की। प्रतापगढ़ में दो विधानसभा सीट है, दोनों ही विधानसभा सीट पर यहाँ पर बीजेपी कब्जा हो सकता है। पाली जिले की छह विधानसभा सीट आती है, छह विधानसभा सीट में से यहाँ पर तीन विधानसभा सीट पर बीजेपी कब्जा हो सकता है। तो वहीं दो विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी, आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल को एक सीट मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, राजधानी जयपुर की बारह विधानसभा सीट है, बारह में से दस विधानसभा सीट के साथ भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस पार्टी के पर दो विधानसभा सीट, आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल को यहाँ पर अपना खाता खोलने में असमर्थ दिखाई दे रही है। दोस्तों, राजस्थान की 200 में से एक विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर 100 विधानसभा सीट के साथ भारतीय जनता पार्टी अपनी सरकार की मौजूदगी दिखा रही है और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर चौवालीस सीटों के साथ यानी कि 44 सीट के साथ और आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल को यहाँ पर चार विधानसभा सीट और अन्य पार्टी का यहाँ पर चार जीरो विधानसभा सीट के साथ संतुष्ट होना पड़ेगा। बाकी बात कर लेते हैं राजसमंद की चार विधानसभा सीट है, चार में से तीन पर बीजेपी, एक पर कांग्रेस पार्टी। सीकर की चार विधानसभा सीट है, चार में से तीन पर बीजेपी, एक पर कांग्रेस पार्टी। सवाई माधोपुर की चार विधानसभा सीट है, चार में से और बीजेपी खाते में दो, कांग्रेस पार्टी खाते में दो सीट जा सकती है। राजस्थान की 200 में से 160 विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। 108 सीट के साथ पूर्ण बहुमत की सरकार बना सकती है भारतीय जनता पार्टी। तो वही कांग्रेस पार्टी खाते में अड़चास सीट आ सकती है, आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल को चार सीट, बाकी अन्य पार्टी खाते में यहाँ पर जीरो जीरो सीट का सामना करना पड़ेगा। सिरोही जिले की तीन विधानसभा सीट आती है, तीन विधानसभा सीट में से दो विधानसभा सीट पर बीजेपी, एक विधानसभा सीट के साथ कांग्रेस पार्टी। टोंक जिले की चार विधानसभा सीट है, चार में से बीजेपी खाते में तीन तो एक सीट पर कांग्रेस पार्टी। उदयपुर की आठ विधानसभा सीट आती है, आठ में से बीजेपी खाते में सभी आठों की आठों सीटें जा सकती हैं। राजस्थान की 200 में से 125।
विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर बीजेपी खाता में 121, कांग्रेस पार्टी खाता में 50, आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल को चार सीटें और अन्य पार्टी खाता में यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो सीट का सामना करना पड़ेगा। हनुमानगढ़ की एक विधानसभा सीट और एक ही विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी कब्जा हो सकता है। नागौर की पांच विधानसभा सीट है, पांच में से यहाँ पर बीजेपी खाता में दो विधानसभा सीट जा सकती है। तीन विधानसभा सीट के साथ आरएलपी कांग्रेस पार्टी का पर सुपड़ा साफ हो सकता है। अन्य पार्टी का यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो सीट जाने की संभावनाएं बनी हुई है। राजस्थान के दौसा जिले की पांच विधानसभा सीट है, पांच में से यहाँ पर तीन विधानसभा सीट के साथ भारतीय जनता पार्टी, तो वहीं कांग्रेस पार्टी को यहाँ पर दो विधानसभा सीट मिल सकती है। आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल को यहाँ पर ज़ीरो सीट और अन्य पार्टी का यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो सीट का सामना करना पड़ेगा। बाकी बात कर लेते हैं राजस्थान की दो सौ में से एक सौ छियासी विधानसभा सीट का अब तक Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर बीजेपी खाता में एक सौ सत्ताईस सीटें, कांग्रेस पार्टी के पर बावन विधानसभा सीट और आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल को यहाँ पर सात विधानसभा सीट और अन्य पार्टी का यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो सीट जाने की संभावनाएं बनी हुई है। बाकी बात कर लेते हैं गंगानगर की छह विधानसभा सीट है, छह में से तीन पर बीजेपी, दो पर कांग्रेस पार्टी, एक पर आरएलपी यहाँ पर बढ़त बना सकती है। डूंगरपुर की चार विधानसभा सीट है, चार में से दो पर बीजेपी, दो पर ही कांग्रेस पार्टी। धौलपुर की चार विधानसभा सीट है, चार में से दो पर भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस पार्टी का तुम्हें दो सीट जा सकती है, आरएलपी खाते में ज़ीरो और अन्य पार्टी खाते में पर ज़ीरो ज़ीरो सीट जाने की संभावनाएं बनी हुई है। दोस्तों राजस्थान की सभी 200 विधानसभा सीट का Opinion Poll आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ एक सीटें अपने पाले में कर सकती हैं। अट्ठावन विधानसभा सीट के साथ कांग्रेस पार्टी यहाँ पर second largest party third front पर रह रही है। आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल अन्य पार्टी को यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो सीट जाने की संभावनाएं बनी हुई है।